हेलो गाइस, तो इस पार्ट में जिंगतियान सुई को उसकी केयर करने से मना कर देता है। दूसरी साइड जैंग हैकर काइट बनकर जिंगतियान के ऑफिस के सिस्टम को हैक कर लेती है ताकि वो जिंगतियान के बारे में पता लगा सके। जिंगतियान के एम्प्लॉइज भी इसे हैंडल नहीं कर पा रहे थे तो वो खुद इसे हैंडल करने लगता है। जैंग को भी पता चल जाता है कि सामने वाला बंदा चेंज हो गया है और वो सब कुछ अच्छे से हैंडल कर रहा था। ये देखकर जैंग भी इम्प्रेस हो जाती है और उसे चैट करने लगती है और पूछती है कि तुम कौन हो, तो बताता है कि वो हैकर टी है। ये जानकर जैंग शॉक्ड हो जाती है क्योंकि हैकर टी हैकर के लिस्ट पर नंबर थ्री के पोजीशन पर आता है और कहती है क्या तुम सेंग ग्रुप के लिए काम करते हो, मुझे लगा नहीं था कि तुम जैसे पर्सन रिच लोगों के सामने झुक जाएगा। जिंगतियान को लगता है कि मैंने उसके आइडेंटिटी को रिकॉग्नाइज कर लिया है, इसलिए वो काइट को कहकर उसे इन्वेस्टिगेट करा रही है और जंग से पूछता है कि तुमने सेंग फैमिली की कंप्यूटर को क्यों हैक किया है और अपने एम्प्लॉय से आईपी एड्रेस ट्रेस करने के लिए कहता है। जंग कहती है मैं बोर हो रही थी इसलिए किया, तो वो कहता है कहीं और जाकर करो, सेंग फैमिली की नेटवर्क सिक्योरिटी मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटी है और तुम मुझसे कम्पीट नहीं कर पाओगी। इससे जंग गुस्सा हो जाती है कि तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई मुझे अंडर एस्टिमेट करने की, कहकर वो उसे कम्पीट करने लगती है और दोनों के बीच ड्रॉ हो जाता है। और फिर जिंगतन अपने एम्प्लॉय से कहता है कि दोबारा भी ऐसा हो सकता है तो हमें अपनी सिक्योरिटी और भी स्ट्रॉन्ग करना होगा और आईपी एड्रेस ट्रेस करके उसे इन्फॉर्म करने के लिए कहकर वहाँ से चला जाता है। दूसरी साइड जैंग हैकर टी पर गुस्सा कर रही थी कि उसकी हिम्मत कैसे हुई मुझसे मैच होने की। तभी वहाँ पर जिंगतियान आता है और उसे पूछता है कि क्या हुआ, तुम इतनी गुस्सा क्यों हो, क्या तुम्हें किसी ने बुली किया? तो वो कहती है ऑनलाइन मेरा किसी से आर्गुमेंट हो गया। वो कहता है ऑनलाइन पागल लोग होते हैं, तुम उनकी बात को सीरियस मत लो। जैंग कहती है पर उसने मेरे स्किल पर डाउट किया। तो वो कहता है ठीक है बताओ कौन सा गेम है, मैं तुम्हारे लिए रिवेंज लूंगा। वो कहती है मैं खुद रिवेंज लूंगी, ऑनलाइन जाकर बहुत ज्यादा प्रैक्टिस करूंगी और फिर एक दिन वो मेरी तारीफ करेगा। ऐसा कहकर वो अपने रूम में चली जाती है। तभी वहाँ पर असिस्टेंट आता है और जिंगतियान को बताता है कि आईपी एड्रेस इसी विला का शो कर रहा है। ये सुनकर वो शॉक्ड हो जाता है और याद करने लगता है कि जैंग का भी आज ऑनलाइन किसी से आर्गुमेंट हुआ है, कहीं वही तो नहीं, कहकर उसके रूम में जाने लगता है। दूसरी साइड जैंग हैकर टी का आईपी एड्रेस ट्रेस कर रही थी और सोच रही थी कि आज तो मैं तुम्हें एक्सपोज करके रहूंगी। तभी वहाँ पर जिंगतियान आता है और पूछता है कि ये तुम क्या कर रही हो और फिर उसके क्लोज जाकर लैपटॉप देखता है जिसमें उसी के ही इंटरव्यू के वीडियो चल रहे थे। तो वो पूछता है कि ये सब कुछ क्या है। जैंग कहती है मैं तुम्हारे बारे में और जानना चाहती हूँ इसलिए ये सब देख रही थी। जिंगतियान कहता है मैं पर्सनली तुम्हारे सामने हूँ, तुम जो चाहे मुझसे पूछ सकती हो, इस सब की कोई जरूरत नहीं पड़ेगा। और फिर उसे छोड़ देता है। तो वो पूछती है बताओ तुम यहाँ पर क्यों आए थे। तो जिंगतियान बहाने बनाने लगता है कि सर्वेंट पूछ रही थी तुम कल खाने में क्या खाने वाली हो। जैंग कहती है पर वो तो मुझसे डिस्कस करके पहले ही मेन्यू बना चुकी है। तो वो कहता है लगता है वो कंफ्यूज हो गई होगी, बहुत लेट हो गया है, तुम रेस्ट करो मैं चलता हूँ, कहकर वहाँ से चला जाता है। और फिर जंग रिलैक्स होती है कि अच्छा हुआ मैंने जल्दी से चेंज कर दिया था, अच्छा हुआ कि मैं बाद में बाहर जाकर पता लगा लूंगी। जिंगतियान सोच रहा था क्या सच में जंग काइट नहीं है, अगर वो नहीं है तो उसके अलावा और कौन हो सकता है इस घर में। वो ये सब सोचते सोचते फ्रेशन अप होने चला जाता है। तभी वहाँ पर सुई उसे ढूंढते ढूंढते आती है और उसके कंप्यूटर के पास जाती है। तभी वहाँ पर जिंगतियान आ जाता है और उस पर गुस्सा करता है कि तुम यहाँ क्या कर रही हो और तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई मेरे लैपटॉप को टच करने की। वो बताती है कि मैंने कुछ नहीं किया, मैं बस तुम्हारे लैपटॉप को ऑन देखा इसलिए उसे स्विच ऑफ करने आ गई। तो जिंगतियान उस पर डाउट करने लगता है क्या ये काइट हो सकती है।
और फिर सुई उसके क्लोज रहने के लिए नाटक करने लगती है कि मुझे नाइटमेयर्स आ रहे हैं तो क्या तुम आज रात मेरे साथ रुक सकते हो? पर वो उसे जाने के लिए कहता है और कहता है, अगर तुम्हें नाइटमेयर्स आ रहे हैं तो मैं क्या करूँ? जाकर स्लीपिंग पिल लेकर सो जाओ। पर वो नहीं जाती और उसे हक कर लेती है और कहती है, हम एक साथ बड़े हुए हैं और तीन साल एंगेज थे, फिर भी तुम इतने हार्टलेस कैसे हो सकते हो? जिंगतियान उसे छोड़ने के लिए कह रहा था, वरना उसके साथ अच्छा नहीं होगा, फिर भी वो नहीं छोड़ रही थी। तभी वहाँ पर जंग आ जाती है और उन दोनों को ऐसे देखकर गुस्से में कहती है, शायद मैं गलत टाइम पर आ गई, कहकर वहाँ से जाने लगती है। जिंगतियान उसे समझाने लगता है कि तुम जैसा देख रही हो वैसा नहीं है, पर वो उसकी कोई बात नहीं सुनती और कहती है, तुम जो कुछ भी कर रहे थे मैंने अपनी आँखों से देखा, कहकर वहाँ से चली जाती है। और फिर जिंगतियान सुई पर गुस्सा करता है कि तुम बिना परमिशन के मेरे रूम में मत आना और उसे वहाँ से जाने के लिए कहता है। तो वो गुस्से में चली जाती है। दूसरी साइड जैंग जिंगतियान पर गुस्सा कर रही थी कि एक तरफ़ तो वो मुझसे फ्लर्ट करता है और दूसरी साइड किसी और को हक कर रहा था। स्कमबैग कहीं का। तभी वहाँ पर जिंगतियान एक्सप्लेन करने आता है और डोर ओपन करने के लिए कहता है, पर वो ओपन नहीं करती और कहती है, तुम्हें मुझे एक्सप्लेन करने की कोई ज़रूरत नहीं है, वैसे भी सुई तुम्हारी फियांसे है और हमारी मैरिज तो फेक है, तुम कुछ भी करो मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। जिंगतियान पूछता है, क्या सच में तुम्हें कोई फ़र्क नहीं पड़ता? तो वो हाँ कहकर उसे वहाँ से जाने के लिए कहती है। तो जिंगतियान सच में वहाँ से चला जाता है। जंग कंफर्म करने के लिए डोर ओपन करके देखती है, पर वो चला गया था। इससे वो और भी गुस्सा होने लगती है कि थोड़ा देर और नहीं रुक सकता था। और फिर देखती है कि हैकर टी ने उसे मैसेज किया था कि तुम मेरा आईपी एड्रेस कभी ट्रेस नहीं कर पाओगी और उसे मिलने के लिए बोलता है, क्या तुम उसे मिलने से डरती हो? तो जैंग भी गुस्से में हाँ बोल देती है कि तुमसे मिलने से कौन डरता है। और वो बताती है कि कल हम इवनिंग में एक कैफ़े में मिलेंगे और वो एक दूसरे को पहचानने के लिए साथ में एक डॉल लेकर आने के लिए कहती है। जिंगतियान सोच रहा था कि कल सब कुछ पता चल जाएगा कि असल में काइट है कौन, जैंग या फिर सुई, और फिर काइट के हेल्प से मैं को ढूंढ लूँगा। नेक्स्ट मॉर्निंग सब लोग ब्रेकफास्ट कर रहे थे तो जिंगतियान जंग से पूछता है कि तुम इतना रूड क्यों हो, पर वो कुछ नहीं कह रही थी। तो सुई कहती है, ब्रदर जिंगतियान तुमसे बात कर रहे हैं, क्या तुम्हें सुनाई नहीं दे रहा? तो वो दोनों ही उसे देखने लगते हैं तो उसे चुप होना पड़ता है। और फिर जिंगतियान उसे फ़ूड सर्व कर रहा था तो वो वापस कर देती है और कहती है कि मेरा हो गया, कहकर वहाँ से जा रही थी। वो उसे रोककर पूछता है कि क्या आज तुम आफ्टरनून में फ्री हो? पर जंग को लगता है कि वो किसी के साथ खाने पर जाने वाला है, इसलिए वो गुस्से में कहती है, नहीं मैं बिज़ी हूँ, मेरे एक फ्रेंड के साथ कुछ प्लान्स हैं। जिंगतियान पूछता है कि तुम किससे मिलने जाने वाली हो? तो वो ये कहकर वहाँ से चली जाती है कि इससे तुम्हारा कोई लेना देना नहीं है। सुई खुश होते हुए कहती है कि तुम्हें कुछ काम है क्या, मैं फ्री हूँ, तुम्हारे साथ चली जाऊँगी। तो वो कहता है क्या सच में, अगर ऐसी ही बात है तो तुम घर में रहकर रेस्ट करो। और उसे वार्न करके चला जाता है कि तुम मेरे रूम में घुसना मत। नेक्स्ट सीन में जिंगतियान काइट ने जैसा डॉल बोला था वैसा डॉल लेकर कैफ़े गया था उससे मिलने के लिए। और यहाँ पर ये पार्ट खत्म हो जाता है।